हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री Stock Market Classes करके एक और चैनल है, अगर आप चाहो तो उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हो। बेल आइकन को हिट करके यहाँ पे भी ऑल जरूर सिलेक्ट कर लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड यस दोस्तों, आज के दिन की बात करें, बहुत सारी बड़ी-बड़ी खबरें हम लोग को देखने को मिल रही है। उसमें से एक और बड़ी खबर भी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली है। ये खबर की अगर हम लोग बात करें दोस्तों, तो ये खबर कैसी है, नेगेटिव खबर है डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं। तो अभी हम लोगों को चेक करना पड़ेगा कि नेगेटिव खबर तो ज़रूर है, तो क्या ये इंडिविजुअल यहाँ पे परफॉर्मेंस के ऊपर इंपैक्ट आएगा या फिर ओवरऑल, मतलब इंटरनल है या एक्सटर्नल है, वो सारी चीज़ें हम लोग को देखना है। क्योंकि Stock Market में यहाँ पे नेगेटिव खबरें तो चलती रहती है, इसके कारण स्टॉक्स नीचे आएंगे, वो भी यहाँ पे नॉर्मल सी बात है। बट जैसे मैंने कहा कि इंटरनल या फिर एक्सटर्नल, इंटरनल मतलब किसी कंपनी के लिए यहाँ पे इंडिविजुअली अगर ख़राब रहेगी तो फिर चिंता की बात है, एक्सटर्नल रहेगा तो फिर कोई बात नहीं, बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत यहाँ पे नहीं है। सो दोस्तों, यहाँ पे अगर हम लोग बात करें दोस्तों बिजनेस, येस बिजनेस आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे चलता रहता है। एंड इसी के चलते दोस्तों कि यहाँ पे मतलब लिटरली वार्निंग दी है बहुत सारे बिजनेसेस ने कि हम हमारा जो काम है उसको हम लोग रोक देंगे। यस, यहाँ पे क्यों ऐसा बोला जा रहा है, कौन से सेक्टर के ओर से ये बोला जा रहा है, तो दोस्तों ये बोला जा रहा है यहाँ पे कंस्ट्रक्शन सेक्टर के ओर से। कंस्ट्रक्शन मतलब रियल एस्टेट की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ दोस्तों। बहुत ही ज़्यादा आ, मतलब हम बोल सकते हैं बड़ी संकट में यहाँ पे रियल एस्टेट सेक्टर यहाँ पे फंस चुका है। एंड इसी के चलते यहाँ पे मतलब हम कह सकते हैं जो गवर्नमेंट के साथ है थोड़ा सा उनका हम लोग को तू तू मैं भी होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो एग्जैक्टली क्या प्रॉब्लम हुआ है रियल एस्टेट सेक्टर के लिए, वो मैं अभी आप लोगों के सामने रखना चाहूँगा। एंड क्या डिमांड उन्होंने सामने रखी है, एंड उन्होंने कहा कि अगर डिमांड फुलफिल नहीं हुई तो हम सभी लोग, मतलब एक एसोसिएशन ने ये सारी बातें बताई है। रियल एस्टेट की अगर हम लोग बात करें, किसी इंडिविजुअल कंपनी का बोलना नहीं है, एसोसिएशन का बोलना है कि अगर जो डिमांड है उनकी मांग अगर पूरी नहीं करती है सरकार तो वो अपना काम बंद करेगी। एंड आपको पता है रियल एस्टेट का सबसे बड़ा फ़ायदा क्या होता है, फ़ायदा मतलब सबसे बड़ा हथियार क्या है उनका, कि वहाँ पे मतलब वर्कर्स रहते हैं, आप सभी लोगों को पता है जो वेजेस के ऊपर काम करने वाले रहते हैं बहुत ही बड़े पैमाने के ऊपर। सो डेफिनेटली सरकार थोड़ा सा प्रेशराइज यहाँ पे हो सकता है ऐसी चीज़ के चलते। एंड इसीलिए आप देख सकते हैं कि आज के दिन बाजार में पहले शुरुआत इतना कुछ खास नहीं था, बाद में अच्छी रिकवरी देखने को मिली। बट आप चेक कर सकते हैं सबसे ज़्यादा पिटाई वाला सेक्टर कौन सा था, रियल्टी, निफ्टी रियल्टी था। तो क्यों, इसके पीछे का रीज़न यही है दोस्तों। अगर आप चेक करते हैं निफ्टी रियल्टी में सिर्फ हम लोगों को शायद से दो ही स्टॉक ऐसे थे जो हरे निशान में देखने को यहाँ पे मिल रहे थे, बाकी जितने भी अगर आप देखोगे तो दबाव में ही हम लोग को देखने को मिल रहा था। सो ऐसी कौन सी खबर है, ऐसा क्या यहाँ पे हो चुका है जिसके चलते यहाँ पे हम लोग को मतलब कंपनी बंद करने से रिलेटेड, बिजनेस बंद करने से रिलेटेड, कंस्ट्रक्शन बंद करने से रिलेटेड यहाँ पे मतलब सरकार को धमकियाँ दे रही है, तो ऐसा क्या यहाँ पे चल रहा है। सो दोस्तों, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है कि फिलहाल बहुत ज़्यादा हम लोगों को यहाँ पे क्या देखने को मिल रही है, महंगाई। आप सभी लोगों को पता है हर चीज़, हर चीज़ दोस्तों यहाँ पे हम लोगों को महंगी हो रही है। आप देख सकते हो, मतलब अगर आप एक बिल्डिंग की अगर हम लोग बात करें दोस्तों, तो बिल्डिंग खड़ा करना मतलब आपको पता है कि कितनी सारी चीज़ें लगती है, राइट। एंड जो बिल्डिंग खड़ी रहती है मतलब उसके लिए भी रॉ मटेरियल लगता है। एंड दोस्तों यहाँ पे तो आप लोगों को पता है क्रूड से रिलेटेड क्या चीज़ें चल रही है, प्लस उसी के साथ साथ मेटल स्टील से रिलेटेड क्या चीज़ें चल रही है। तो ये इतना मतलब जो रॉ मटेरियल है जिसके चलते ये बिल्डिंग खड़ी होती थी, राइट, वो अभी इतना ज़्यादा प्राइस उसका बढ़ चुका है दोस्तों, समवेयर अराउंड बोला जा रहा है फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट। अगर ये इतना बढ़ेगा तो फिर ये रियल एस्टेट कैसे इसके साथ वर्क कर पाएगा, राइट। तो इसीलिए यहाँ पे रियल एस्टेट ने ये भी कहा है कि यहाँ पे हम लोग कोई भी अभी सामान यहाँ पे मतलब खरीद ही नहीं सकते। अगर हम लोग यहाँ पे बात करें स्टील इतना ज़्यादा महंगा हो चुका है, चलो स्टील हो गया तो चलिए ठीक है, सीमेंट भी महंगा हो चुका है, चलो ठीक है। देन अगर हम लोग बात करें पाइप्स की बात करें तो वो भी महंगा हो चुका है। देन अगर हम लोग बात करें वायर, वायर, वायर भी हम लोग को महंगे होते देखने को मिले। मतलब हर चीज़ यहाँ पे उनके बिजनेस में जो भी चीज़ यहाँ पे लगती है हर चीज़ यहाँ पे महंगी हो रही है। सो अल्टीमेटली ये जो रियल एस्टेट का जो एसोसिएशन है वो यहाँ पे क्या चाहता है, सरकार की ओर से उन्होंने यहाँ पे सरकार के पास क्या रिक्वेस्ट रखी है कि उन्होंने सरकार के पास राहत मांगी है। सो राहत इन टर्म्स ऑफ व्हाट, तो उन्होंने कहा देखिए हमारे जो प्लान्स रहते हैं मतलब प्रोजेक्ट कंप्लीशन का एक डेट देना पड़ता है आपको दोस्तों, एंड अगर उस डेट पे अगर प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं हुआ सो आपके ऊपर हेवी पेनल्टी लगती है। यस, पहले बिल्कुल नॉर्मल चलता था, अभी नहीं, अभी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट एक कानून हम लोग को देखने को मिल चुके हैं। सो अगर आपने फॉर एग्जांपल किसी एक पर्टिकुलर डेट को बोल दिया कि एक्स वाई जेड डेट है, हम लोग आपको यहाँ पे घर की चाबी दे देंगे, पूरा कंप्लीट हो जाएगा आपका प्रोजेक्ट, बट फिलहाल इतनी महंगाई हो चुकी है, सो रियल एस्टेट के पूरा मतलब जो समीकरण है वो यहाँ पे बिगड़ चुका है दोस्तों। एंड आप अंदाज़ा लगा सकते हो आने वाले क्वार्टर में कितना ज़्यादा इनको यहाँ पे मतलब इनके मार्जिन्स के ऊपर इंपैक्ट रहेगा। मतलब मैं आपको बता सकता हूँ कि आने वाला जो नेक्स्ट क्वार्टर रहेगा ना, वहाँ पे रियल एस्टेट के सेल्स देख लेना, रेवेन्यू कमाल के रहेंगे, कोई डाउट नहीं, ज़बरदस्त डिमांड है, बट खर्चे इतने हो जाएंगे, एक्सपेंसेस इतने बढ़ चुके हैं दोस्तों कि यहाँ पे मतलब पिछले टाइम से भी डबल रेवेन्यू कमाने के भी बावजूद यहाँ पे कंपनियां कितना प्रॉफिट कमा पाएगी, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। सो बेसिकली उनका डिमांड क्या है कि हमें टाइम एक्सटेंड करके दिया जाए कि अगर आप कंप्लीशन का फॉर एग्जांपल हमारा एक प्रोजेक्ट खत्म होने वाला था लेट से फॉर एग्जांपल दिसंबर में, ये जो 2022 का दिसंबर, अभी ये जो चीज़ें आप लोग देख रहे हैं इसके चलते इतनी ज़्यादा अनसर्टेनिटी हो चुकी है एंड आगे पता नहीं और कितनी होगी। तो दिसंबर में अगर हम लोगों ने प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं किया तो हमारे को और हेवी पेनल्टी लग जाएगी। सो आप एक काम कीजिए, हमें टाइम बढ़ा के दीजिए, एटलीस्ट उन्होंने कहा कि छः महीना, छः महीने तक का टाइम एक्सटेंड करके दे दीजिए, जितना भी टाइमिंग रहेगा उसके हिसाब से। ये रिक्वेस्ट अभी सरकार के और यहाँ पे जा चुके हैं, वरना उन्होंने कहा है कि हम बिजनेस कर ही नहीं सकते, पूरी बैंड बच जाएगी, हमारे हाथ में कुछ बचेगा ही नहीं, हमारे मार्जिन ही में नहीं बचेंगे, राइट। ऐसा हो जाएगा कि दस रुपये खर्चा किया और दस रुपये पे ही बेचना पड़ रहा है, तो फिर मतलब ही क्या है। तो इसलिए उन्होंने सरकार से मतलब यही रिक्वेस्ट रखी है सामने कि हमें आप टाइम बढ़ा के दीजिए, ये रिक्वेस्ट करें, वरना उन्होंने सीधा सीधा कहा है कि हमें बिजनेस बंद करना पड़ेगा, हमारे पास ऑप्शन नहीं है। टेम्परेरी बेसिस के ऊपर कोई ताला लगाकर हमेशा के लिए क्लोज नहीं कर रहा है, बट अगर आपको पता है कि ऐसी चीज़ें अगर हो गई तो कितना मिसमैनेजमेंट यहाँ पे हो जाएगा। रियल इस्टेट तो आपको पता है सबसे ज़्यादा कर्जा लेने वाला सेक्टर है, तो बैंक्स के लिए भी सरदर्द वाली चीज़ें सामने आ जाएंगी, उनके एनपीएस वापस इश्यूज, राइट। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो सरकार बहुत ही सोच समझ कर डिसीजन लेगा। इसीलिए आप देख सकते हैं आज के दिन के हिसाब से अगर हम लोग बात करें तो जितने भी मुंबई महाराष्ट्र से रिलेटेड जो प्रॉपर्टीज़ डेवलपर्स हैं उनके ऊपर हम लोग को ये प्रेशर देखने को मिला, क्योंकि वहाँ पे हम लोग को सबसे ज़्यादा ये चीज़ें देखने को मिली है। इसलिए आप देख सकते हैं गोदरेज प्रॉपर्टीज़ आज के दिन हम लोग को बहुत ज़्यादा प्रेशर में देखने को मिला था, डाउन देखने को मिला। देन आप महिंद्रा लाइफ स्पेस डेवलपर्स की बात करें, राइट, जैसे मैंने कहा मुंबई महाराष्ट्र में हम लोग को ये ज़्यादा देखने को मिल रहा है। देन कोलते पाटिल डेवलपर्स, ये भी बहुत बड़े डेवलपर्स है, आप देख सकते हो ज़्यादा इनमें कोई हम लोग को जोश देखने को नहीं मिला। ओबेरॉय रियल्टी भी लाल अक्षर में ही चल रहा था, क्लोजिंग थोड़ा बहुत हम लोग को पॉजिटिव देखने को मिला, बट ओवरऑल अगर हम लोग बात करें तो प्रेशर ही था। एंड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो लोधा बिल्डर, मैक्रोटेक डेवलपर्स, ये आप देख सकते हो चार चार परसेंट हम लोग को डाउन देखने को मिल रहा है। सो अभी देख लेते हैं सरकार यहाँ पे क्या करता है, क्या इनकी डिमांड यहाँ पे सुनी मतलब सुनी जाएगी या फिर नहीं सुनी जाएगी, वो तो अभी वक्त ही बताएगा। बट उन्होंने ये तो सीधी सीधी चेतावनी दी है कि अगर मांगे नहीं पूरी हुई तो हमारे पास ऑप्शन नहीं है, हमें हमारा बिजनेस क्लोज रखना पड़ सकता है टेम्पररी बेसिस के ऊपर। अभी वो टेम्पररी का डेफिनेशन कितना रहेगा वो किसी को पता नहीं है। बट जैसे मैंने कहा कि प्रॉब्लम क्या हो जाएगा, चलो ठीक है आप रख लो बिजनेस बंद, बट आपका जो ड्यू डेट है कि आप बोल रहे थे कि दिसंबर, फॉर एग्जांपल दिसंबर में ले रहा हूँ कि आप घर देने वाले थे, अगर आपने वो मिस कर दिया वो टाइम तो आपके ऊपर पेनल्टी आएगी। इसीलिए वो बार बार रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि थोड़ा सा आजू बाजू का एनवायरनमेंट देख लीजिए, तो कोविड से भी भयंकर हम लोग को चीज़ें देखने को मिल रही है। सो अगर सरकार हमें मदद नहीं करेगी तो हम लोग कहाँ पे जाएंगे, तो ये एक रिक्वेस्ट उन्होंने सरकार के सामने यहाँ पे रखी है। सो रियल एस्टेट की अगर बात करें दोस्तों, ऑलरेडी ये सेक्टर दबा दबा सा रहता है। अगर आप ओवरऑल भी परफॉर्मेंस देखोगे रियल एस्टेट सेक्टर का, मैं आपके सामने ओपन करना चाहूँगा, आप देख सकते हैं कितना छोटा सा ही परफॉर्मेंस रहता है। बाकी सेक्टर देख लेना, ये देखिए बहुत ही छोटा सा है, राइट। एंड यहाँ पे पॉजिटिव खबर, मतलब ऊपर जाने के लिए दोस्तों, मतलब सौ दो सौ यहाँ पे पॉजिटिव खबर चाहिए, नीचे आने के लिए एक नेगेटिव खबर भी काफ़ी होती है, राइट। तो ऐसी चीज़ें देखने को यहाँ पे मिलती है। तो इसीलिए निफ्टी रियल्टी किसी का ज़्यादा फेवरेट सेक्टर यहाँ पे नहीं रहता है। बट स्टिल अगर किसी को यहाँ पे रियल इस्टेट में ही जाना है तो मैंने आप लोगों को बताया था कि अगर आप चाहो तो लोधा बिल्डर्स या फिर गोदरेज, अ, सबसे पहले नंबर वन आप गोदरेज प्रॉपर्टी को कंसिडर कर सकते हो, देन ओबेरॉय रियल्टी को कर सकते हैं। एंड अगर आपको थोड़ा रिस्क लेना है तो फिर मैक्रोटेक डेवलपर, लोधा बिल्डर को आप लोग देख सकते हैं। ये मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं, बट येस अगर किसी को जाना ही है तो ये बहुत ही रिस्की सेक्टर है, राइट। बट स्टिल हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि स्टडी करने के लिए ये तीन स्टॉक्स यहाँ पे ओके ओके हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं। सो अभी देख लेते हैं सरकार यहाँ पे क्या फैसला लेता है, क्या इनको टाइम बढ़ाकर मिलेगा, मिल भी सकता है क्योंकि जेन्युइन रीजन है, हम लोग कह सकते हैं बहुत ज़्यादा दिक्कतें भी देखने को मिल रही है। सो आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा तो जरूर लाइक एंड शेयर करना है। डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप लिंक के थ्रू अकाउंट ओपन कर सकते हैं। आपका नाम, कौन सा अकाउंट ओपन किया जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। तो पच्चीस वीडियो की लिस्ट है बेसिक ऑफ स्टॉक मार्केट से रिलेटेड, वो आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।